राजस्तान में इन दिनों सचीन पाइलेट सक्ति परदसन करने में लगे हुए हैं आपको बता दे विदानसबा सतर से पेले और विदानसबा सतर के बाद सचीन पाइलेट लगबाग दो मैने में पूरे राजस्तान में अपना सक्ति परदसन करेंगे और इसी भी दोसा के टोड़ा भीम में आयोजीद सबा में भी सचीन पाइलेट के सक्ति परदसन में आपको यहां पर बता दे पी आर मीना ने बड़ा बयान दे दिया पी आर मीना ने कहा कि अब कमान सचीन पाइलेट के हाथ में दे दिनी चाहिए ताकि दिल्ली जाने का बोले या फिर लाल किल्ला या फिर किसी अन्य छहतर में हम चले जाएंगे इस बयान के बाद कई तरीके के माइने निकाले जा रहे हैं पाइलेट गुट की और से बयान लगातार आते रहते हैं विश्वेंदर सिंग इन बयानों के कारण ही इन दिनों चर्चा का विश्ये बने हुए हैं ऐसे में सचीन पाइलेट को लेकर आने वाले इन बयानों को लेकर क्या नई ताजा अपडेट देखने को मिलेगी किस तरह से सचीन पाइलेट के इन बयानों पार बातचित हो रही है किस कारण से सचीन पाइलेट के इन बयानों को लेकर तरे-तरे की बाते सामने आ रही है ऐसे में यहाँ पर कई तरे की मेत्वेपून बाते और खबरे भी सामने आती है ऐसे में दोस्तों तमाम खबर पाने के लिए हमारे साथ बने रहे और वीडियो अच्छा लगा तो शेर और अपनी राइक कमेंट बॉक्स में जरूर दें धन्यवाद